मैंने अभी तक बहुत सारे पोर्टफोलियोज रिव्यू किए हैं और बहुत अच्छे अच्छे पोर्टफोलियोज आए हैं और वेल्थ भी बहुत अच्छी बनने को देखने को मिली है। किसी में दो करोड़, किसी में दस करोड़, इवन बीस करोड़ तक। और कई बार तो मैंने शायद एक दो पोर्टफोलियो ऐसे रिव्यू किए हैं जिनमें कि सौ करोड़ तक की वेल्थ बनी थी शायद, या फिर बन जाएगी ऐसा यदि उन्होंने कंटिन्यू किया, ठीक है। लेकिन आज का जो पोर्टफोलियो है, this is the my most favourite portfolio. ऐसा पोर्टफोलियो देखकर मन खुश हो जाता है और लगता है अच्छा कि ठीक है, मेरा चैनल बनाना और इस तरह की वीडियो शेयर करना एक मतलब जिस उद्देश्य के साथ मैंने बनाया था, ये काम शुरू किया है, वो सक्सेसफुल हो रहा है। यदि दो चार भी लोग ऐसे पोर्टफोलियोज रिव्यू के लिए भेजते हैं, ऐसे क्वेश्चन भेजते हैं, या फिर उनकी अंडरस्टैंडिंग इतनी बढ़ती है, आनंद आ जाता है, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। तो Hello Everyone, राम राम, नमस्कार, मैं हिमाचल सिंह आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। और इस पोर्टफोलियो को रिव्यू देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि यदि आप कोई जॉब करते हो, जॉब आपकी छोटी लगती है आपको, या फिर कोई अपना काम करते हो आपको लगता है कि छोटा काम है, इनकम कम है, Investment कैसे करें, किससे सीखें, कितना टाइम पीरियड हम रखें। तो हालांकि इस पोर्टफोलियो में कुछ गलतियां भी हैं, कुछ स्कीम्स जो हैं उनको चेंज करने की जरूरत है, वो पूरा मैं अपनी तरफ से जो मेरी ऑब्जर्वेशन है उसके अनुसार जो गाइड करूंगा। लेकिन आपको इस पोर्टफोलियो से बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। और दूसरी बात और, एक बात और बोलना चाहूँगा, अभी कुछ कमेंट्स ऐसे आ रहे हैं जिन लोगों की एज बढ़ गई है या फिर वो टेक्निकल इतना जो है मतलब फ्रेंडली नहीं है, उन लोगों को ये चीज़ें मतलब इतनी नहीं आती हैं, तो उनके आस पड़ोस में जो लोग रहते हैं, यदि आपको पता है आपके पड़ोस में कोई ऐसे व्यक्ति रहते हैं, यदि आप टेक्निकली ज़्यादा स्किल्ड हो, इन चीज़ों को समझते हो, Investment को समझते हो, म्यूचुअल फंड को जानते हो, तो यदि आपसे कोई पूछ रहा है तो उनको एज पर your understanding सही सही गाइड करने की कोशिश कीजिए, लोगों को सपोर्ट करने की कोशिश कीजिए, जिससे कि आपका आस पड़ोस, आपके मित्र रिश्तेदार भी जो लोग सीखना और समझना और Investment करना चाहते हैं उनको जो है सपोर्ट करने की कोशिश कीजिए, ऐसा अपना जो है बिहेवियर डेवलप करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो आज का पोर्टफोलियो क्यों खास है ये आपको पोर्टफोलियो देखकर जानकर समझकर ही पता लग जाएगा। आज का पोर्टफोलियो भेजा है श्रीदेवी जी ने। ये बोल रही हैं, hi sir, I am from Rajasthan, Dausa district, my name is Sridevi, thank you for sharing your portfolio. जब इस तरह का पोर्टफोलियो आता है ना, एक्चुअल में लगता है कि ठीक है, मैं जो कर रहा हूँ वो शायद ठीक ही कर रहा हूँ, ठीक है। तो आगे बोल रही हैं, सर मैं एक हाउस वाइफ हूँ, मैं आपके वीडियो हमेशा देखती रहती हूँ, मैं कुछ सिलाई का काम भी करती हूँ, मैंने एक पोर्टफोलियो बनाया है मेरी बेटी की शादी के लिए, मैं 18 साल Investment करना चाहती हूँ, प्लीज़ बताइए कितना फंड बन जाएगा। This is the one of excellent portfolio अभी तक जो मैंने रिव्यू किया है, ठीक है। हाउस वाइफ हैं, सिलाई का काम भी करती हैं, बाकी की जो इनकम सोर्सेज होंगे उस सभी से मिलाकर अपनी बेटी की शादी के लिए 18 साल तक के लिए पोर्टफोलियो रिव्यू करना मतलब कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो देखिए कितनी क्लियरिटी इनको है, इन्होंने Investment सही टाइम पर स्टार्ट कर लिया। अभी बेटी छोटी होगी तभी 18 साल इनके पास हैं, ठीक है। मान लीजिए 5-6 साल ये जो भी आयु बच्ची की है, तो इनके पास जो है अठारह साल हैं, तो अठारह साल तक कंटिन्यू करके डेफिनेटली ये अच्छा खासा फंड जो है यदि इन्होंने कंटिन्यू कर लिया तो बना लेंगी। देखिए जब ये समझ सकती हैं, सीख सकती हैं, भले किसी की हेल्प ली उन्होंने, it is very good, always आपको किसी की हेल्प लेनी चाहिए। यदि आप कहीं कंफ्यूज हो, कहीं आपको कुछ बाधाएं आ रही हैं, तो किसी ना किसी से जिस पर आपको भरोसा हो वहां से आप जो है हेल्प ले सकते हो, ठीक है। तो पूरा पोर्टफोलियो देखने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि कितना फंड आपका बन जाएगा। उससे पहले मैं आपको दो तीन करेक्शन करने के लिए इसमें बोलूंगा, वो आपका फंड देख लेते हैं, उसके बाद मैं बताऊंगा कि क्यों आपको ये मेजर करेक्शन जो लेने की जरूरत है, ठीक है। इनके पोर्टफोलियो इसकी प्रकार से है, जो स्कीम है क्वांट स्मॉल कैप दो हजार रुपए की एसआईपी चल रही है, क्वांट वैल्यू फंड के अंदर छह हजार रुपए की एसआईपी चल रही है, quant large and mid cap के अंदर दो हजार रुपए, क्वांट ईएलएसएस फंड के अंदर दो हजार रुपए, एसबीआई एनर्जी अपॉर्चुनिटीज फंड में लमसम किया है इन्होंने तीन हजार रुपए का, ठीक है। निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप एक हजार रुपए की एसआईपी है, आईसीआईसीआई प्रू कमोडिटीज फंड के अंदर भी एक हजार रुपए महीने की एसआईपी कर रही है, और UTI Nifty two hundred momentum thirty index fund lump sum seventy thousand. इसके बाद ये बोल रहे हैं प्लीज मुझे बताइए सर अभी मतलब सही है या कुछ बदलाव करने की जरूरत है, आप मुझे मेल पर भी बता सकते हैं, मेरा टारगेट एक करोड़ है, प्लीज जब भी मेरा नंबर आए तो मुझे मेल जरूर कर दीजिएगा, बता दीजिएगा, ठीक है। तो मैं आपको इसका लिंक आपको मेल पर भी जो है मिल जाएगा। तो एक करोड़ इनका टारगेट है अगले अठारह साल में, बहुत अच्छा, बिल्कुल क्लियर कट इनके सारे ऑब्जेक्टिव सेट हैं, सही इन्होंने गोल सेट किया है। लेकिन यहाँ पर जो मेजर करेक्शन आपको लेना है, पहली बात तो क्वांट के आपने एक दो तीन चार, चार फंड में Investment किया है जिनमें कि आपकी एसआईपी जा रही है। अब इसका मतलब इससे बात से बिल्कुल नहीं है कि क्वांट में भी फ्रंट रनिंग का केस चल रहा है कि मैं आपको वो देखते हुए जो है बोल रहा हूं कि आपको ये चेंज करने चाहिए, ऐसा नहीं है। फ्रंट रनिंग का केस है, कोई आगे कुछ ऐसा मिस सेलिंग आती है, कुछ टेक्निकल हैंड पर आता है, कुछ मैनेजमेंट लेवल पर कुछ चेंज होते हैं, ये तो चलता रहता है, ये हर एक एएमसी में कभी भी हो सकता है और ये चीज़ें लगी रहेंगी। हमें लॉन्ग टर्म में अपना Investment कंटिन्यू करना है, ठीक है। तो आपको क्वांट के केवल दो फंड रखने हैं, एक एएमसी में हम सारा पैसा नहीं लगा सकते, आपको एएमसी वाइज भी डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा। इससे मेजर प्रॉब्लम कुछ आ गई और कभी भी, अभी तो मान लीजिए पिछले कुछ समय में क्वांट के सारे फंड्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जरूरी नहीं कि आगे भी ऐसे करते रहेंगे। तो उस फ्यूचर के रिस्क को कम करने के लिए, डाइवर्सिफाई करने के लिए हमें सारा पैसा मेजर ऑफ द अमाउंट किसी भी एक बास्केट में, एक पॉकेट में, एक एएमसी में नहीं डालना है। तो क्वांट के आपको मेरे अकॉर्डिंग दो फंड रखने चाहिए जो कि हैं क्वांट स्मॉल कैप, इसको आप कंटिन्यू कीजिए, क्वांट वैल्यू फंड, इसको भी आप कंटिन्यू कीजिए। Quant large and mid cap जो फंड है इसको आप शिफ्ट कर सकते हैं प्योर मिड कैप में। वो कोई भी मिड कैप कैटेगरी का फंड हो सकता है किसी भी एएमसी का। जस्ट फॉर एग्जांपल मैं आपको बता दूं, एसबीआई का मैग्नम मिड कैप हो सकता है, कोटक का हो सकता है मिड कैप, एचडीएफसी का मिड कैप हो सकता है, या फिर मोतीलाल ओसवाल मिड कैप। ये चारों फंड अच्छे हैं, इनमें से कोई भी जो आपको पसंद है उनमें से आप एक ले सकते हो। इसके बाद quant ELSS fund, ELSS fund होता है इनकम टैक्स की रिबेट, यानी कि इनकम टैक्स बचाने के लिए। अब मुझे नहीं लगता शायद उस रेंज में यदि आप नहीं आते हो कि आपको ELSS किसने बताया आपको, पहले यदि आपको पता लग जाए, ये वीडियो आप देख लो, तब बता देना कि आपने इसके ELSS fund में निवेश करने का ऑब्जेक्टिव क्या था। केवल आपने फंड देख लिया कि ELSS fund भी कुछ होता है और इसको इसमें निवेश कर लें, रिटर्न अच्छे दे रहा है, क्योंकि क्वांट ELSS fund जो है ये भी अच्छे रिटर्न बनाकर दे रहा है, ठीक है। ELSS जो फंड होते हैं इनमें तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है। जो भी आपकी SIP जा रही है, यदि आपने आज शुरू किया है तो वो जो आपका प्रत्येक SIP, मान लीजिए दिसंबर 2024 में करोगे आप या फिर दिसंबर 2023 में करे थे, उसको तीन साल जब तक कंप्लीट नहीं होंगे एक SIP को, प्रत्येक SIP, तब तक आप रिडीम कर ही नहीं पाओगे। ऐसा नहीं कि कुछ कटेगा, कुछ कम पैसा मिलेगा, नहीं, आप रिडीम ही नहीं कर सकते। This is the drawback, जिनको पता है, और यदि आपको नहीं पता तो पता होना जरूरी है, और आपको पता है then it is very good, आप इसको कंटिन्यू कीजिए। नहीं तो मैं इसको बोलूंगा कि क्वांट ELSS fund को आप बंद करके किसी और कैटेगरी के फंड में, मिड कैप में या फ्लेक्सी कैप में अपना अमाउंट जो डाल सकते हो, या फिर मिड कैप में ही दोनों का ELSS और लार्ज एंड मिड कैप का पैसा जो एक फंड में आप निवेश कर सकते हो, ठीक है। तो ये दो मेजर चेंजेस, एक तो क्वांट के आपको फंड कम करने हैं, दो रखने हैं। दूसरा ELSS यदि आपके मतलब का नहीं है इसको बंद करना है, क्योंकि बाद में हो सकता है दिक्कत आए, आप समय पर पैसा रिडीम ना कर पाओ, ठीक है। इसके बाद SBI energy opportunities, बिल्कुल एनर्जी सेक्टर का बहुत अच्छा लमसम आपने किया है, अमाउंट भले ही कम है तीस हजार रुपए, लेकिन आपने फंड का सिलेक्शन सही किया है। पावर सेक्टर, एनर्जी सेक्टर की कंपनीज में Investment करते हैं। दस रुपए पर लगभग अभी दो तीन महीने पहले एनएवी थी, अब ग्यारह रुपए के ऊपर इसकी एनएवी जो है चल रही है। अभी भी अपॉर्चुनिटीज हैं, यदि किसी को करना है तो इस फंड में अभी भी आप लमसम कर सकते हो, ठीक है। Nippon India small cap continue कीजिए। ICICI Prudential commodities thematic fund है, अभी जैसे कि कमोडिटीज में लगाते हैं इस तरह की कंपनी, जो सीमेंट की, सरिये वाली, स्टील वाली, इस तरह कंपनीज होती हैं, चेंज करते रहते हैं लेकिन डाइवर्सिफाई करते रहते हैं, अच्छा वेल डाइवर्सिफाई है। हजार रुपए की SIP है, इसको कंटिन्यू करो, कोई दिक्कत नहीं है। UTI Nifty 200 momentum 30 index का फंड है, इसमें सत्तर हजार रुपये आपने लमसम किया है, इसको भी कंटिन्यू करो। जो मेजर चेंजेस थे वो मैंने आपको बता दिए। अब ओवरऑल आपका पोर्टफोलियो ठीक है। अब यहां से जो मैं रिटर्न की कैलकुलेशन आपको दिखाऊंगा, ठीक है, तो वो वैसे तो मैं लोअर साइड पर एक्सपेक्ट करता हूं, लेकिन अभी तक कुछ कैलकुलेशन आगे चल के उसका आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो मैंने बताया यदि आपको उचित लगे तो वो चेंजेस अपने पोर्टफोलियो में यदि आपने रिसेंटली स्टार्ट किया तो आप कर लेना, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि आपका पोर्टफोलियो कैसा है, प्लस जो आपकी SIP है और जो आपका लमसम अमाउंट है, मिलाकर फाइनल अमाउंट आपका 18 साल में कितना बनने की उम्मीद है। तो पहले SIP देख लेते हैं। कुल मिलाकर आपकी SIP अमाउंट है चौदह हजार रुपये महीने का, which is very good amount, ठीक है। और इस पर जो रिटर्न हम उम्मीद कर सकते हैं वो 16% की कर सकते हैं। अभी यदि देखोगे आप, अभी कैलकुलेशन करोगे इस सारे फंड्स के रिटर्न पिछले कुछ साल के, 5-10 साल के भी निकालोगे, 16% से बहुत ज्यादा, लगभग 19% प्लस निकल कर आएगा, ठीक है। लेकिन इतना हम अगले 18 साल के लिए मानकर नहीं चल सकते हैं। तो 16% रिटर्न मिलते हैं और आप करेक्ट कर लोगे ना अपना पोर्टफोलियो, जो मैंने फंड आपको बताए हैं उसके बाद भी 16% आपको मिलने की बहुत बहुत संभावना है, ठीक है। तो 16% के रिटर्न चौदह हज़ार रुपए की एसआईपी अगले 18 साल तक यदि कंटिन्यू करते हो तो आपकी जेब से जाएंगे तीस लाख चौबीस हजार रुपए। इतना जमा कर लोगे आप चौदह हजार रुपए महीने के हिसाब से, यदि आप 18 साल तक जमा करते रहोगे हर महीने चौदह हजार रुपए, तो तीस लाख चौबीस हजार रुपए आपने जमा किए 18 साल में। इस पर आपको 16% का यदि ग्रोथ मिल जाती है, रिटर्न मिल जाता है, तो एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपए आपका जो इस पर केवल रिटर्न ग्रोथ, या मोटी मोटी भाषा में समझने के लिए ब्याज इंटरेस्ट भी इसको आप बोल सकते हो, ठीक है, समझने के लिए केवल। तो तीस लाख चौबीस हजार जो लगाए थे, एक करोड़ पैंतालीस लाख जो मिले, दोनों को मिलाकर हमें जो फाइनल अमाउंट मिलेगा एसआईपी के अमाउंट जो एसआईपी कर रहे हैं जो स्कीम्स में, एक करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए, पौने दो करोड़ रुपए इससे बन रहे हैं। आपको बनाने कितने? आपको बनाना है एक करोड़, वो भी अठारह साल में, ठीक है। तो यहां पर तो पिछहत्तर लाख रुपए एक्स्ट्रा बनते हुए दिखाई दे रहे हैं आपके। तो देखिए कितना अच्छा डिसीजन आपका, और मुझे लगता है कि आपको कॉन्फिडेंस आएगा इससे। और ऐसा नहीं कि मैं कुछ रिटर्न हायर साइड पर कैलकुलेट कर रहा हूं, नहीं, यदि इसको वन परसेंट से और डाउन कर दो, मैंने बताया ना आपको नाइनटीन परसेंट के प्लस के रिटर्न आएंगे अभी यदि एग्जिट कैलकुलेशन करोगे, लेकिन उतना हम फ्यूचर में एक्सपेक्ट करके नहीं चल सकते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं आपका लमसम का जो अमाउंट है, एसबीआई एनर्जी में तीस हजार और जी आपका यूटीआई निफ्टी टू हंड्रेड मोमेंटम में थर्टी इंडेक्स में सत्तर हजार, कुल मिलाकर एक लाख रुपए आपने अमाउंट लमसम किया है। इस पर मानकर चलते हैं सेवनटीन सत्रह परसेंट के रिटर्न मिल जाएंगे, जो कि बहुत मतलब उम्मीद है कि हाँ इतने मिल जाएंगे। यदि इतने मिलते हैं तो एक लाख रुपए पर आपको पंद्रह लाख सतासी हजार ग्रोथ मिलेगी, तो सोलह लाख सतासी हजार रुपए आपके फाइनल एक लाख रुपए के बनते हुए दिखाई दे रहे हैं अगले अट्ठारह साल में। कुल मिलाकर आपका लमसम एक लाख का प्लस आपने जो तीस लाख चौबीस हजार एसआईपी से निवेश किया था, इकतीस लाख चौबीस हजार आपकी जेब से गए। इस पर आपको कुल मिलाकर दोनों का लमसम प्लस ये जो ग्रोथ मिलेगी एक करोड़ साठ लाख, आपका फाइनल अमाउंट जो बन रहा है एसआईपी प्लस लमसम मिलाकर एक करोड़ इक्यानवे लाख रुपया, मोटा मोटा दो करोड़ रुपए। यदि ये दो करोड़ भी बन जाए राउंड फिगर में, कोई बड़ी बात नहीं है यदि आपने अठारह साल कंटिन्यू कर लिया, और ये दस बीस लाख रुपए और कम भी रह जाए तब भी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये मार्केट इक्विटी मार्केट है, फिक्स्ड कुछ भी नहीं है यहाँ पर। मार्केट हमेशा अप्स एंड डाउन करके चलता है। यदि आप इसको डेली ट्रैक करोगे और आपका डिसीजन सुनकर देखकर पोर्टफोलियो, मैं बहुत खुश हूँ, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। अपने साथ यदि कोई आपके जानने में है, ग्रुप में है, परिवार में है, उन लोगों को समझाइए। देखिए जीवन में परेशानियां हर किसी की लाइफ में है, कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसकी लाइफ में परेशानी ना हो। यदि आप हमेशा चाहो कि हाँ नहीं ठीक है, हमें तो आराम से चाहिए सब कुछ। कुछ पेरेंट्स को मैंने कहते हुए सुना है कि हमने बहुत मेहनत की, हमारे बच्चों को मेहनत ना करनी पड़े। अरे क्यों नहीं करनी पड़े भाई, ये शरीर किस लिए दिया है, ये हाथ पैर लगा के भेजा है ईश्वर ने, रोज खाना खाते हो पीते हो हर चीज़ सब एंजॉय भी करते हो, तो मेहनत क्यों नहीं करनी पड़े। बच्चों को सिखाओ, मेहनत करो, उनको इतना कैपेबल बनाओ, इतना उनको मतलब किसी भी रास्ते पर, या तो पढ़ लिख लिए बहुत ज़्यादा या फिर कुछ अपना काम कर रहे हैं, लेकिन उनको इतना इनेबल कर दो, इतना काबिल बना दो कि वो अपने आगे के जीवन को अपने बेस पर चलाएं, किसी पर डिपेंड होकर नहीं कि मैं अपने लिए बच्चों के लिए इतना कुछ कर जाऊं कि बस बच्चों को कुछ करना ही ना पड़े, तो वो तो हैंडीकैप्ड हो गए एक तरीके से, वो फिर अपना एफर्ट्स कहाँ लगा पाएंगे, ठीक है।
तो श्रीदेवी जी आपको बहुत बहुत नमस्कार, बहुत बहुत नमन, आपने बहुत अच्छा स्टेप लिया है, माता जी बहन जी जो भी कहूँ आपको, ठीक है। और ऐसे ही बाकी लोगों को भी मोटिवेट कीजिए और आपको ये मेल पर भी जो है मिल जाएगा पोर्टफोलियो। और यदि आपको उचित लगे तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, कोई और फर्दर क्वेरी है तब आप मुझे कमेंट या मेल कर कर पूछ भी सकती हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।